कि गाइज वेल्कम टो मैं चैनल ब्यूटी टिप्स अन्यसपीज आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं डे टू रेमेडी जिसमें मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप अपने बालों को कलर कैसे कर सकते हैं और कलर के लिए मैं यहाप पर यूज करने वाली हूं महनल यानि की हीना जो की बालों के लिए काफी अच्छी होती है बालों को सॉफ्ण शायनी बनाएगी और यह आपके बालों को नैच्रली कलर भी करने वाली है तो यह डे टू है और सेकिंड रमेडी मैं आपकी साथ शेयर करने जा रही हूं इस दिना सिर बालों को कलर मिलेगा ब और आपको यहां पर plastic का या फिर glass ball का use करना है steel का ball बिलकुँ भी use नहीं करना है या फिर आप lohe की कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं lohe का कोई बर्म यूज़ कर सकते हैं इसके पाद में यहां पर यह hina powder लिया है मैंने यहां पर in this valley बैंड का लिया हुआ है इसमें से थोड़ा सा मैंने पहले भी य्यूज़ किया हुआ है तो ये पूरा powder मैं आपपर add करने वाली हूँ आप जो भी हिना यूजय करते हैं जो भी हिना आपको पसंद है वो आप यूज़ कर सकते हैं यहाँपर तो बस मैंने ये पूरा packet add कर लिया है और इसके बार में यहाँ पर जो भी चीज़े आड़ कर रहे हूं वो मैं आपको बताते चाह रहे हूं तो यहाँ पर सबसे पहले हमें आड़ करना है आवला, रीठा और शिकाकाई का पाउडर तो यहाँ पर मैंने तीनों पाउडर को मिक्स करके रखा हुआ है इसलिए मैं तीन चमबच एड़ कर रहे हूं अगर आपके पास आवला पाउडर, रीठा पाउडर और शिकाकाई पाउडर में थोड़ से भी मोटे पाउडिकल्स है तो आप उन्हें चानकर भी यूज़ कर सकते हैं तो बत यहाँ पर इसा अच्छे से मिक्स करना है इसके बाद हमें यहाँ पर कॉफी का पाणी चाहिए यानि कि black coffee जिस तरह से हम बनाते हैं पानी को boil करके उसमें एक चमश आपको coffee आड़ कर देना है और इस तरह से यह आपको पानी बन कर त्यार हो जाएगा और जो गुन-गुना पानी है उसी से आपको इसे mix करना है अच्छे से यहाँ पर यह दो ग्लास लगबग पानी यूज कर लिया था तो यहाँ पर इस अच्छे से mix करना है एक बार मैं आपको जादा पानी यूज नहीं करना है तो आप यतिक हो गया है तो मैं फिर से यहाँपर और पानी याग करने वाली हूँ आपने अगर पानी नॉर्मल तो बस यहां पर इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसकी प्रॉपर कंसिस्टेंसी आने तक मैं इसे मिक्स करते जा रही हूं यहां पर अगर लंब्स रह भी जाते हैं तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि हम इसे रेस्टिंग टाइम देने वा तो इसे हम ऐसी ही छोड़ने वाले हैं आदे गंटे के लिए या एक गंटे के लिए आपको इसे रेस्टिंग टाइम जरूर देना है आपको मिनिमम इसे 30 मिनट के लिए तो छोड़ना ही है उसकी बाद ही हम इसे एपलाई करेंगे तो बस मैं आप इसे इसी तरह से छोड़ जो है वो ready हो चुका है apply करने के लिए इसे आपको अपने बालों पर अच्छे से apply कर लेना है रूट से लेकर आप tips तक इसे apply कर सकते हैं 10-15 दिन में जब आप इसे एक बार use करेंगे तो आपको काफी अच्छे results मिल जाएंगे आप इसी तरह से जब मेंदी लगाएंगे तो आपके बाल पहले से जदा soft and shiny हो जाएंगे प्लस आपके बालों को natural एक color भी मिल जाएगा तो इस तरह से आप इसे remedy को try कीजिए और मुझे बताइए कि day two की remedy आपको कैसी लगी और अगर आज का एई वीडियो अच्छा लगी तो please वीडियो को like कर देना अपने friends and family के साथ share कर देना और अगर अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please मेरे चैनल को subscribe कर देना पासफ़ले बेल आइकन को press कर देना इससे आपको मेरे वीडियो की latest notification मिलते रहेंगे फिर मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए बाबाई